Hello everyone, welcome to Quick Code Academy. So इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं कि JavaScript में ये closures क्या होते हैं, ग्लोबल वेरिएबल क्या होते हैं, लोकल वेरिएबल क्या होते हैं। तो देखो, ये फैंसी टर्म यूज़ किया है क्लोजर एंड ऑल। ये सिंपली क्या होता है, अगर सपोज़ आपके गांव है एक और वहाँ पे एक केमिकल फैक्ट्री है, तो आप उसके अंदर की जो प्रोसेस है, केमिकल रिएक्शन है, उसको आउटसाइड वर्ल्ड के साथ एक्सपोज करना चाहोगे क्या? नहीं चाहोगे। तो हम क्या करते हैं, उसके अराउंड बाउंड्रीज क्रिएट कर देते हैं, वॉल खड़े कर देते हैं, ताकि आउटसाइड वर्ल्ड का उससे कुछ लेना देना ना हो। तो जो भी केमिकल फैक्टर की फैक्ट्री के अंदर की चीज़ें होंगी वो होंगी लोकल चीज़ें, और जो भी आउटसाइड वर्ल्ड होगा, रोड्स हो गए, नदी हो गई, इंसान हो गए, वो हो गए बाहर के वेरिएबल, तो वो हो गए ग्लोबल वेरिएबल। तो जो बाहर का इंसान है वो तो फैक्ट्री के अंदर जा सकता है, बट फैक्ट्री के केमिकल रिएक्शन वगैरह जो होने वाले हैं वो तो हम बाहर नहीं कर सकते, वो उस सीमा के लिए मर्यादित होंगे। तो उस केस में वो हो गए लोकल वेरिएबल। तो अब हम ये कोड से सीखते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे तो मैंने एक वेरिएबल डिक्लेयर किया है जो कि उसका नाम दिया है ग्लोबल वेरिएबल और उसको वैल्यू असाइन किया है ग्लोबल वेरिएबल स्ट्रिंग। और यहाँ पे आपको एक फंक्शन दिखाई देगा जिसके अंदर हम लोग ने एक वेरिएबल डिक्लेयर किया है लोकल स्कोप वेरिएबल और उसको वैल्यू दिया है local variable. So now suppose हम ये ग्लोबल वेरिएबल को बाहर यूज़ करना चाहते हैं तो हम वो कर सकते हैं। तो अभी हम रिफ्रेश करके देखते हैं तो ये देखो ग्लोबल वेरिएबल का वेरिएबल का वैल्यू प्रिंट हो रहा है। और अगर हम ये ग्लोबल वेरिएबल को इस फंक्शन के अंदर यूज़ करना चाहते हैं तो भी हम कर सकते हैं। तो इसको मैं कंसोल कर देता हूँ, सेव कर देता हूँ। तो अभी इस फंक्शन को हमें कॉल भी करना पड़ेगा। तो इसको मैंने किया कॉल और मैं रिफ़्रेश कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो ये जो ग्लोबल वेरिएबल है ना, वो कहीं पे भी जहाँ पे वो डिक्लेयर किया है throughout the length of program हम यूज़ कर सकते हैं। मतलब ये ग्लोबल वेरिएबल इस फंक्शन के लिए मर्यादित नहीं है, उसको हम बाहर भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम देखते हैं लोकल वेरिएबल क्या है। तो लोकल वेरिएबल आप देख सकते हो हमने क्रिएट किया है इस फंक्शन के अंदर, तो हम लोकल वेरिएबल को इस फंक्शन के अंदर यूज़ कर सकते हैं।
तो लेट्स सी हम प्रिंट कर पा रहे हैं कि नहीं। ये देख सकते हो आप, लोकल वेरिएबल प्रिंट हो रहा है। पर अगर इस लोकल वेरिएबल को मैं इस फंक्शन के बाहर प्रिंट करना चाहूँ तो क्या मैं उसको कर सकता हूँ? देख सकते हैं हम। तो आप अगर देखोगे हमें ये अनकॉट रेफरेंस एरर आया, जो कि बता रहा है कि local scope variable is not define, क्योंकि अगर हमें इस लोकल वेरिएबल को बाहर यूज़ करना है तो इसे डिक्लेयर भी हमें बाहर करना पड़ेगा। तो लोकल वेरिएबल सिर्फ इस ब्लॉक, जो ब्लॉक्स आपको दिख रहे हैं ना, जहाँ से हमने ये ब्रैकेट स्टार्ट किया और जहाँ से एंड किया, उसके भीतर ही हम ये लोकल वेरिएबल को यूज़ कर सकते हैं। तो आपको अभी समझ में आ, आ गया होगा कि ग्लोबल वेरिएबल क्या है एंड लोकल वेरिएबल क्या है। और ये जो वेरिएबल है ना, विद इन दिस बाउंड्री ही हम यूज़ कर सकते हैं, जिसको JavaScript में बोलते हैं क्लोजर। तो आपको ये वीडियो कैसे लगा वो हमें ज़रूर बताइए, और इस क्लोजर या लोकल या ग्लोबल वेरिएबल के बारे में आपको जो भी डाउट्स हैं वो कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं। हम जितने एड्रेस कर सकते हैं उतने इश्यूज़ को एड्रेस करने की कोशिश करेंगे। तो धन्यवाद।